Hello viewers, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे गोपाल जी की ये कलरफुल सी माला और उसके साथ का पेंडेंट। तो चलिए हम अपना ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ले लीजिए आप इस तरह का बकरम का टुकड़ा, ये आप एक कुंदन ले लीजिएगा, ये स्टोन वाली एक टाइप की चेन, ये स्टोन वाले दूसरे टाइप की चेन। सबसे पहले हम क्या करेंगे, बकरम का जो टुकड़ा है उसके ऊपर हम लगाएंगे फेविकॉल और फिर इसके ऊपर इस कुंदन को अटैच कर देंगे। इसे आपको अच्छे से अटैच करना है। फिर हम क्या करेंगे, इस कुंदन के चारों ओर फेविकॉल लगा देंगे। मैं आपको बता दूं, मैंने यहाँ फैब्रिक वाला फेविकॉल यूज़ किया है, आप भी वही यूज़ कीजिएगा। जो नॉर्मल फेविकॉल होता है उससे ये चिपकते नहीं हैं। फिर मैं, फिर हम क्या करेंगे, ये जो स्टोन वाली चैन है इसे अटैच करेंगे। इस मैंने दो टाइप की स्टोन वाली चेन ली है, एक बड़े स्टोन की है, एक छोटे स्टोन की है। आप इसकी जगह चाहे तो वॉल चेन आती है उसको भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर दो डिफरेंट कलर की जो चेन आती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से मैं इसे काट दूंगी। आपको काटते टाइम ध्यान रखना है, आपको एक स्टोन एक्स्ट्रा में काटना है। फिर हम इसे इसे चिपका देंगे। अब ये जो हमने चेन चिपकाई है ना, इसके बीच थोड़ी थोड़ी जगह रहती है, आपको वो जगह एकदम फिल करते हुए इसे अटैच करना है। अब हम क्या करेंगे, इसके हम चारों तरफ फिर से फेविकॉल लगा देंगे। अब मैं बड़े स्टोन वाली जो चेन है वो इसमें अटैच कर, कर लूँगी। मैंने यहाँ बकरम का टुकड़ा लिया है। अगर आपके पास बकरम का टुकड़ा नहीं है तो आप कोई भी हार्ड कलर का पेपर ले सकते हैं, वो थोड़ा येलो या गोल्डन कलर का पेंट हो। आप यहाँ शादी के कार्ड का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि वो हाँ थोड़े चमकीले जैसे होते हैं और वो ज़्यादातर हमें येलो और गोल्डन कलर में ही मिलते हैं। तो इस तरीके से मैं चिपका लूँगी। इसके बीच की जो स्पेस है हमको उसको फिल करना है। मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे मैंने दो और तीन नंबर के गोपाल जी के लिए ये माला बनाई, यानी ये पेंडेंट और ये माला मैं उन्हीं के लिए बना रही हूँ। अब हम इसे कट कर लेंगे। मैंने यहाँ बनाते ही टाइम काटा है, आप चाहें तो पहले से इसे काट के भी रख सकते हैं। इस तरह मैंने इसे चिपका दिया है। अब मैं इस तरीके का जो वायर आता है ना, जो मैं कंगन बनाने के लिए यूज़ करती हूँ, मैं वो लूँगी और इसे जस्ट उंगली पे एक रख के एक आई पिन बना लूँगी। इस तरीके से मैंने इसे देखिए बना लिया है आई पिन। अब हम क्या करेंगे, इसको नाप लेंगे कि इसकी लंबाई कितनी है। देखिए ये मेरे पेंडेंट से थोड़ी सी बड़ी है तो मैं इसे काट के अलग कर लूँगी। मेरे पास यहाँ आई पिन नहीं थी तो मैंने ये आई पिन बना ली। अगर आपके पास आई पिन हो आप उसी का यूज़ कर लीजिएगा, Market में आसानी से आई पिन मिल जाती है। तो सबसे पहले मैंने ये फेविकॉल लगाया। फिर हम देखिए जो आई पिन है ना उसको इस तरीके से आपको खड़े लगाना है, जैसे हमारी चेन में लगे होते हैं ना, सेम वैसे ही। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा और फेविकॉल लगा लेंगे।
और फिर इसके ऊपर बकरम का टुकड़ा लगा देंगे। फिर इसे 10 से 15 मिनट सूखने के लिए छोड़ देंगे तो 10 से 15 मिनट में ड्राई हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से ड्राई हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, चारों तरफ जो एक्स्ट्रा बकरम है उसे निकाल के अलग कर देंगे। मैंने यहाँ पहले ही ये आई पिन लगा ली है, आप चाहें तो पहले ड्राई हो जाने दें, उसके बाद आई पिन लगाएं। इससे आई पिन आपकी एकदम बीच में आ जाएगी। तो देखिए प्रिटी सा हमारा पेंडेंट बनके तैयार है। अब हम मैं इस तरीके के इस टाइप के तीन टाइप के मोती लूँगी और फिर देखिए इस तरह पतले धागे में एक मोटा धागा बांध लूँगी। फिर मैं इसमें क्या करूँगी, सबसे पहले एक येलो मोती डालूंगी, एक स्काई ब्लू मोती डालूंगी, एक ग्रीन मोती डालूंगी इस तरीके से, और फिर एक येलो मोती, एक ग्रीन सॉरी स्काई ब्लू मोती और एक ग्रीन मोती। तो आप भी आप अपने अकॉर्डिंग आपके पास जो मोती है आप वो ही सीक्वेंस फॉलो कर लीजिएगा। मैंने यहाँ तीन टाइप के मोती लिए हैं ना, तीन कलर के, पर इनका साइज़ सेम है। आप चाहें तो अलग अलग कलर के, यानी चार पांच कलर के मोती ले सकते हैं। मैं आपको बता दूं जो सबसे छोटे मोती आते हैं, जो पत्थर वाले मोती आते हैं, स्टोन वाले मोती, मैंने वो यूज़ किए हैं क्योंकि इनकी पॉलिश थोड़ी अच्छी रहती है और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी के रहते हैं और लॉन्ग लास्टिक भी होते हैं, तो ख़राब नहीं होते जा, यानी इनकी पॉलिश जो है वो ख़राब नहीं होती। देखिए इस तरीके से मैंने ये डाल लिए हैं। अब मैं क्या करूँगी, हमने जो पेंडेंट बना के तैयार किया है ना, इसमें वो डालूँगी इस तरीके से ये। अब जैसे हमने पहले मोती डाले थे ना, सेम हम वही सीक्वेंस को फॉलो करते हुए ग्रीन, येलो और ब्लू, सेम यही पैटर्न फॉलो करते हुए यहाँ भी मोती डाल लेंगे। जब आप ये मोती डालें तो ध्यान रखिएगा, आपको एकदम जो हम बना रहे हैं नेक पीस, इसे टाइट करके नहीं लेना है, नहीं तो जब हम माला पहनाते हैं उस टाइम इसका फ्लो नहीं आता है। तो इस तरीके से मैं फटाफट इसमें मोती डाल लूँगी। अब देखिए इस तरीके से हम मेज़र कर लेंगे कि दोनों साइड बराबर है। अब दूसरी साइड भी हम ये थ्रेड बांध लेंगे। तो मैं इस थ्रेड की ज़्यादा लंबाई नहीं लूँगी क्योंकि दो और तीन नंबर के गोपाल जी का साइज़ इतना बड़ा नहीं होता है। अब जस्ट हम क्या करेंगे, दूसरे साइड में ये धागा बांध लेंगे। अगर आपके पास इतना मोटा वाला धागा नहीं हो तो आप कलावा भी ले सकते हैं, अगर कलावा ना हो तो आप ऊन का यूज़ भी कर सकते हैं, पर पतला धागा मत लीजिएगा, उससे माला सेट नहीं होती है। और इस तरीके से मैंने इसे बांध लिया है। अब जो एक्स्ट्रा में हमारा ग्रीन वाला थ्रेड है हम उसे काट के अलग कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, जस्ट लेंगे इसे अच्छे से सेट कर लेंगे, जैसे हमें माला पहनानी है सेम उसी टाइप से। अब मैं क्या करूँगी, सबसे पहले इसमें तीन येलो मोती डाल लूँगी।
इस तरीके से मैंने इसमें तीन येलो मोती डाल लिए हैं। देखिए इस तरीके से। फिर मैं क्या करूँगी, इसमें तीन ग्रीन मोती डाल लूँगी और फिर मैं तीन इसमें स्काई ब्लू मोती डालूँगी। मैंने जो स्टोन वाली चेन ली है, वो जो दोनों चेन है वो बीस से पच्चीस रुपये मीटर मिल जाती है। वो अलग अलग साइज़ और अलग अलग कलर में अवेलेबल होती है, आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएंगी। और मैंने जो इसमें बीच में कुंदन लगाया है वो बीस रुपये तोला आता है। एक तोला में कम से कम आपको बीस पच्चीस ये जो कुंदन है वो मिल जाते हैं। और ये जो मोती है ये भी बीस रुपये तोला आते हैं, तो ये भी मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाते हैं। आप ये माला ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ये कैसी बनी। तो इस तरीके से लास्ट में मैंने इसमें इसमें मैंने और येलो मोती डाल दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, पेंडेंट से सुई को बाहर निकाल लेंगे और देखिए इस तरीके से आपको सेट करते हुए चलना है। फिर जो हमने पहले पैटर्न फॉलो किया है ना, येलो, ब्लू, ग्रीन और येलो, सेम हम यही पैटर्न को फॉलो करते हुए अपनी सारी माला को बना लेंगे। इसके मैचिंग के बैंगल्स मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, आप चाहें तो वहां से जाके देख सकते हैं। इस तरीके से हमारी ये माला बनके तैयार है। अब हम जस्ट क्या करेंगे, दूसरी तरफ भी गठान लगा लेंगे। आप जब भी माला बनाएं तो इस बात का ध्यान रखें, कम से कम मिनिमम आपको तीन गठाने लेके ही चलनी है, नहीं तो ये धागा वगैरह खिंच जाते हैं या खुल जाते हैं। अब हम ये वाइट थ्रेड को काट लेंगे और ग्रीन वाले थ्रेड जो हमने एक्स्ट्रा में लिया है वो भी काट लेंगे। मैंने माला को सेट करने के लिए पीछे मोती नहीं लगाया है, आप लगा लीजिएगा ताकि आप माला आसानी से सेट कर सकें। तो देखिए इस तरीके से मेरी ये माला बनके तैयार है। अगर मेरा ब्लॉग पसंद आया तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट करना मत भूलना। Thank you for watching my channel.